Hello everyone, welcome to allen digital. हम लोग जिस टॉपिक के बारे में स्टडी करने वाले हैं उसका नाम है some basic concepts of chemistry. जैसा कि इसके नाम से ही हमें पता लग रहा है कि केमिस्ट्री के जो बेसिक कंसेप्ट होंगे उनकी स्टडी इस चैप्टर में हमें करनी है। हम लोग इस चैप्टर को एक और नाम से जानते हैं विच इज Mole concept. और बच्चों, आने वाली फिजिकल केमिस्ट्री में सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक होने वाला है और सबसे बेसिक टॉपिक होने वाला है Mole concept. ठीक है, अब बात करें कि Mole concept नाम क्या हमने पहले सुना हुआ है? यस, हमने Mole concept का नाम पहले सुना हुआ है in 7 SI units. Mole mole is a SI unit to measure amount of substance. Substance के अमाउंट को मेजर करने के लिए जो यूनिट हमें दी है वो है मोल। ठीक है, और उसी की स्टडी यहाँ पे करने वाले हैं। अब चलिए, हमें इस यूनिट की जरूरत क्यों पड़ी, सबसे पहले हम उसकी स्टडी करते हैं। मान लीजिए बच्चों, मैं एक सुपरमार्केट में हूं और मुझे कुछ आइटम्स परचेस करने हैं, जैसे कि मुझे शुगर, मिल्क और बनानास परचेस करने हैं। तो मैं क्या कहूंगा वहां पर कि मुझे 1 केजी शुगर चाहिए। यस, बिल्कुल, मुझे 500 ml मिल्क चाहिए, या फिर मैं कहूंगा कि मुझे 1 डजन ऑफ बनानास चाहिए। तो बोलो, मेरे पास क्वेश्चन ये है कि कैन वी मेजर और कैलकुलेट देयर अमाउंट? क्वेश्चन ये है, कैन वी काउंट और measure their quantities? The answer is yes, we can count और मेजर देयर क्वांटिटी और calculate their amount by the help of their units, which is KG, ML and dozen. KG, ML और डजन की हेल्प से मैं इजीली इन्हें कैलकुलेट कर सकता हूं, इनका अमाउंट कैलकुलेट कर सकता हूं। चलिए सर, ये तो हमें पता है। तो व्हाट आर दीज डजन? यहाँ पे क्या है? Dozen, dozen is also a counting unit. ठीक है, अब चलिए एक एग्जांपल और देखते हैं हम यहाँ पे। बच्चों, मेरे पास यहाँ पे आयरन के बार्स रखे हुए हैं। अगर यहाँ पे मैं आपसे पूछता कि कितने आयरन के बार्स हैं, तो ये तो बहुत इजी होगा, आप कैलकुलेट करके बता दोगे। टोटल 6 आयरन के बार्स या फिर 6 आयरन के वेट्स रखे हुए हैं। लेकिन इस बार मेरा क्वेश्चन ये बिल्कुल नहीं है। इस बार मैं आपसे पूछना चाहता हूं बच्चों कि इस पर्टिकुलर एरिया में कितने आयरन के एटम्स प्रेजेंट है, बोलो क्या वो आप कैलकुलेट कर सकते हो? The answer is no. तो यहां पे देखिए हमारे पास क्वेश्चन क्या है, कैन वी काउंट और measure iron atoms? The answer is no. ऐसा क्यों हुआ?
क्योंकि बच्चों आयरन के जो एटम्स प्रेजेंट हैं वो बहुत छोटे हैं, यानी कि उन्हें हम नेकेड आई से देख नहीं सकते। साथ ही में क्या वो लार्ज नंबर में प्रेजेंट है? यस, लार्ज नंबर में भी प्रेजेंट है, तो उन्हें काउंट करना पॉसिबल नहीं है। चलिए एक एग्जांपल और देखते हैं। मेरे पास एक ग्लास ऑफ वाटर है। अगर यहाँ पे आपसे अगेन पूछता कि इसका वॉल्यूम कितना है तो वो आप इजीली कैलकुलेट करके बता सकते हैं कि सर ग्लास के वॉल्यूम के अकॉर्डिंग हम इसे फाइंड कर सकते हैं। लेकिन इस बार मेरा क्वेश्चन ये नहीं है, मैं आपसे जानना चाहता हूं कि इस पर्टिकुलर रीजन में कितने वाटर के मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट हैं। मेरा क्वेश्चन यहाँ पे क्या है आपसे कि can we count the number of water molecules? Again the answer is no. क्यों हम उन्हें काउंट नहीं कर सकते? वाटर मॉलिक्यूल्स भी बहुत छोटे होते हैं बेटा साइज में, तो नेकेड आईज से उन्हें हम देख ही नहीं सकते हैं। साथ ही में क्या ये भी लार्ज नंबर में प्रेजेंट होंगे? The answer is yes. यानी कि ये कौन सी क्वांटिटीज है? क्या मैं इनको माइक्रोस्कोपिक क्वांटिटीज बोल सकता हूं? Atoms, molecules, ions, electron, proton, neutron are microscopic particles, microscopic quantities जिन्हें हम नेकेड आई से देख ही नहीं सकते हैं। और अगर हम इन्हें नेकेड आई से नहीं देख सकते हैं तो बताओ अभी तक क्या हमारे पास कोई ऐसी यूनिट है जिससे हम इन्हें काउंट कर सकें? No, we do not have any unit to count these microscopic quantities. ठीक है, तो हमारे को जरूरत क्यों पड़ी? It is impossible to count और measure number of atom molecule since their number is extremely high. ये बहुत हाई नंबर में प्रेजेंट होते हैं तो इनको काउंट करना बिल्कुल भी अभी तक पॉसिबल नहीं है। Therefore we need a different unit to count these high numbers of atom, molecules, ions और we can say electron, proton and neutron. इनको काउंट करने के लिए एक नई यूनिट, नई क्वांटिटी की हमें जरूरत पड़ी, जिसे हमने क्या कहा? मोल कह दिया बच्चों। ठीक है, अब बात करें जिस तरीके से डजन एक काउंटिंग यूनिट है, यानी कि जब भी हम डजन की बात करते हैं तो हमारे दिमाग में कौन सी क्वांटिटी आती है? 12 नंबर। उसी तरीके से बच्चों ये मोल जो है ये भी एक काउंटिंग यूनिट ही है। जैसे डजन 12 को डिनोट करता है, वैसे ही ये जो 1 मोल है वो डिनोट करता है 6.022 into ten to the power 23 particles को। जिस तरीके से डजन सुनते ही हमारे दिमाग में बात आ जाती है कि 1 डजन मीन्स 12। अब चाहे 1 डजन एप्पल हो चाहे 1 डजन बनानाज हो, क्वांटिटी तो 12 ही आती है दिमाग में। वैसे ही चाहे वन Mole एटम हो या वन Mole मॉलिक्यूल्स हो, क्वांटिटी दिमाग में क्या आ जानी चाहिए? 6.022 into ten to the power twenty three. और यहां लिखा हुआ है पार्टिकल्स। पार्टिकल्स क्या डिनोट कर रहे हैं? Particles are denoting atoms, molecules, ions, electron, proton और न्यूट्रॉन, यानी कि एनी माइक्रोस्कोपिक क्वांटिटी। अगर इसी तरीके से मैं बोलूं आपसे कि टू Mole क्या होंगे, है ना, तो सोचो टू डजन क्या होता था, टू मल्टीप्लाई बाय ट्वेल्व करते थे। यस, उसी तरीके से टू Mole क्या होंगे, two multiply by six point zero two two into ten to the power twenty three particles. और अगर थ्री Mole हम बोलेंगे तो वो होगा three into six point zero two two into ten to the power twenty three particles. Again particles जो हैं वो atom, molecule, ion, electron, proton, neutron को डिनोट कर रहे हैं यहां पर। यहां तक हमने बात की है बच्चों बेसिक Mole की, ठीक है। अब इस चैप्टर को फर्दर अगर हमें स्टडी करना है तो कुछ इंपॉर्टेंट मासेस की हमें नॉलेज होनी बहुत जरूरी है। तो उन मासेस को समझने के लिए एक छोटा सा एनिमेशन हम यहाँ पर देखने वाले हैं। मान लीजिए मेरे पास यहाँ पर एक वुडन बॉक्स रखा हुआ है, मुझे इसका मास मेजर करना है और हम अभी उस समय में हैं जहां पर वेट्स और वेट मशीन डिफाइंड नहीं थी। तो कैसे हम लोगों ने इस वुडन बॉक्स का मास मेजर किया? क्या मैंने वहां पर कुछ स्टोन्स जो थे उनको एज अ रेफरेंस मान लिया और उनके कंपैरिजन में इसका मास मेजर किया? चलिए देखते हैं। इस वुडन बॉक्स का मुझे मास मेजर करना है, पहले एक स्टोन यहां से मैं इसमें रखूंगा, क्या ये बराबर हो गया? नहीं। चलिए सेकंड रखते हैं, क्या अब ये बराबर हो गया है? आंसर इज नो। अब जैसे ही थर्ड यहां से स्टोन जाएगा बच्चों, ठीक है, तो हम देखेंगे कि वुडन बॉक्स का वेट अब इक्वल हो चुका है किसके? थ्री स्टोन्स के। थ्री स्टोन्स के इक्वल हो गया है। तो सबसे पहली चीज हमारे दिमाग में ये आनी चाहिए, क्या हमने इसका ये एक्चुअल वेट मेजर किया है क्या? The answer is no. हमने इन स्टोन्स की रिस्पेक्ट में वुडन बॉक्स का वेट मेजर किया है, यानी कि उस वुडन बॉक्स का रिलेटिव वेट मेजर किया है, ठीक है। ये उस टाइम की बात है बच्चों जब वेट मशीन डिफाइंड नहीं थी, ठीक है। उसके बाद जब वेट मशीन आ गई तो उसका एक्यूरेट वेट तो हम मेजर कर ही सकते हैं। लेकिन उसी तरीके से अभी हमारे पास एक एपरेटस है जिसको हम बोलते हैं मास स्पेक्ट्रोमीटर। एक टाइम ऐसा हुआ करता था जब हमारे पास मास स्पेक्ट्रोमीटर प्रेजेंट नहीं था। अगर मास स्पेक्ट्रोमीटर प्रेजेंट नहीं था, जैसे यहाँ पे वेट मशीन प्रेजेंट नहीं है, तो हमने इन स्टोन्स को रेफरेंस माना। उसी तरीके से जब मास स्पेक्ट्रोमीटर प्रेजेंट नहीं था तो हमने क्या किया, देखिए एक एटम लिया कार्बन का, उसको 12 पार्ट्स में डिवाइड कर दिया और 12 पार्ट में डिवाइड करने के बाद उसका एक पार्ट जो है उसको बाहर निकाल दिया और इसे एज अ रेफरेंस मान लिया। मतलब क्या हुआ, हमने यहां पर One by twelfth mass of one atom of carbon 12, ठीक है, कार्बन 12 आइसोटोप के एक एटम का one by twelfth mass as a reference मान लिया, जैसे हमने वहां पे वन स्टोन माना था, ठीक है। अब हमने मेजर किया कि इस वन बाय ट्वेल्थ पार्ट से कौन सा एटम कितना हेवियर है, वही उसका क्या कहलाएगा। बोलो, यहां पे हमें सोचना है क्या ये रिलेटिव मास होगा या एक्चुअल होगा? बिल्कुल रिलेटिव होगा। क्यों? क्योंकि इस मास की रिस्पेक्ट में हम मेजर कर रहे हैं, यानी कि यहां से हमारे पास टर्म आई बच्चों रिलेटिव एटॉमिक मास। और इसकी डेफिनेशन अगर हम देखें तो देखिए, it is defined as the number which indicates how many times the mass of one atom of an element is heavier than in comparison of one by twelfth part of mass of one atom of carbon 12. Carbon 12 के एक एटम के वन बाय ट्वेल्थ मास से कोई एटम कितना हेवियर है, वही क्या कहलाएगा, उसका रिलेटिव एटॉमिक मास कहलाएगा। अगर इसी को मैं फॉर्मूले की फॉर्म में डिनोट करना चाहूं तो बोलो क्या ये फॉर्मूला मैं ऐसे लिख सकता हूं कि relative atomic mass is equal to mass of one atom divided by one by twelfth mass of one atom of carbon 12। Yes, क्योंकि हमने one by twelfth mass of one atom of carbon 12 की रिस्पेक्ट में रिलेटिव एटॉमिक मास फाइंड किया है। अब बच्चों एक चीज का ध्यान रखना है, केमिस्ट्री में हम कहीं पे मास भी बोलेंगे, कहीं पे वेट भी बोलेंगे। केमिस्ट्री के लिए हम इन दोनों को ही सेम मान के चलते हैं, ठीक है। तो चाहे हम रिलेटिव एटॉमिक मास बोले या रिलेटिव एटॉमिक वेट बोले, बात एक ही है, तो इसमें कंफ्यूज नहीं होना है। चलिए अब रिलेटिव एटॉमिक मास पे आ जाएं तो बोलो क्या ये दो अलग-अलग मासेस का रेशो है? यस, अगर ये दो अलग-अलग मासेस का रेशो है, मतलब ऊपर अगर ग्राम में यूनिट है तो नीचे भी ग्राम में होगी, ऐसा मैं अभी के टाइम के हिसाब से कह सकता हूं, यानी कि यूनिट आपस में कैंसिल हो रही होगी। तो relative atomic mass is a pure number and without any unit, और we can say it is a unitless quantity. इसके कुछ एग्जांपल्स देख लेते हैं, देख लीजिए। सोडियम 23, बोलो कोई यूनिट लगी हुई है क्या? नहीं, यानी कि ये कौन सा मास है? रिलेटिव एटॉमिक मास है, क्योंकि एक एटम का मास रिप्रेजेंट किया हुआ है। Oxygen 16, nitrogen 14, sulphur, sulphur 32, carbon 12, iron 56 and potassium 39। ये सब क्या हैं? ये सब रिलेटिव एटम के मासेस हैं, क्योंकि ये एक एटम का मास रिप्रेजेंट कर रहा है और ये विदाउट एनी यूनिट है, यानी कि ये रिलेटिव एटॉमिक मास है बच्चों। अब यहाँ पर हम लोगों ने समझा कि relative atomic mass is equal to mass of one atom divided by one by twelfth mass of one atom of carbon 12 isotope. Yes, अगर इसी फॉर्मूले का यूज करते हुए मैं एटम का मास फाइंड करना चाहूं तो बोलो कर सकता हूं। यस, तो नेक्स्ट अब हम यहाँ पे स्टडी करने वाले हैं बच्चों एटॉमिक मास की। ठीक है, इसमें हम देखें तो मास ऑफ वन एटम किसके बराबर हो जाएगा? बोलो relative atomic mass multiply by one by twelfth mass of one atom of carbon 12 के बराबर हो जाएगा। Yes, same as it is उसी फॉर्मूले से ये क्वांटिटी डिराइव हुई है। अब बच्चों इसमें जब भी हम एटॉमिक मास लिखेंगे तो ये जो टर्म है one by twelfth mass of one atom of carbon 12, इसको हम रिप्रेजेंट करेंगे ए एम यू से। ठीक है, ए एम यू से इसे हम रिप्रेजेंट करेंगे which is atomic mass unit. ठीक है, चलिए इसका एग्जांपल देखते हैं एक कि मास ऑफ नाइट्रोजन एटम, तो नाइट्रोजन के एटम का मास कितना होगा? 14 multiply by one by twelfth mass of one atom of carbon 12। Yes बिल्कुल, यानी कि अब क्या मैं बार बार one by twelfth mass of one atom of carbon 12 लिखूंगा? नहीं, इसकी जगह अब मैं क्या लिख दूंगा direct 14 AMU is the mass of one atom of nitrogen atom. Yes, 14 AMU। ठीक है, चलिए इसका यहाँ पर हम अब कुछ एग्जांपल्स देखने वाले हैं between relative atomic mass and atomic mass. तो हमें क्या पता है कि relative atomic mass is a unitless quantity and atomic mass is, इसकी यूनिट क्या होगी? एएमयू में रिप्रेजेंट करते हैं। चलिए कुछ एलिमेंट्स देखते हैं, जैसे कि सोडियम। तो सोडियम का मास अगर कहीं पे 23 लिखा है तो हमारे दिमाग में आ जाना चाहिए कि ये रिलेटिव एटॉमिक मास दिया हुआ है, और अगर 23 एएमयू लिखा हुआ है इसका मतलब ये सोडियम का एटॉमिक मास है। उसी तरीके से फ्लोरीन देख लीजिए 19 और 19 AMU relative atomic mass and atomic mass. Again hydrogen, oxygen, carbon, magnesium, इन सब के रिलेटिव एटॉमिक मासेस लिखे हुए हैं और एटॉमिक मासेस भी यहाँ पर लिखे हुए हैं। डिफरेंस क्लियर रखो दिमाग में कि relative atomic mass is a unitless quantity and atomic mass represent by AMU। Clear है बच्चों यहां तक? चलिए नेक्स्ट हम यहां पर देखेंगे एक एग्जाम्पल। ठीक है, देखिए क्या दिया हुआ है, how many atoms are there in 100 AMU of helium.
हीलियम के 100 AMU में कितने एटम्स प्रेजेंट होंगे ये हमें फाइंड करना है। सबसे पहली चीज अगर आपने नोटिस की होगी तो यहाँ लिखा हुआ है 100 AMU। बोलो क्या ये एटॉमिक मास में रिप्रेजेंट किया हुआ है? यस, ठीक है। अगर एटॉमिक मास में रिप्रेजेंट किया हुआ है तो मैं यहां लिख सकता हूं mass of one helium atom. सोचो कितना होता है, mass of one helium atom होता है 4 AMU। बिल्कुल सही सोचा बच्चों आप लोगों ने, 4 AMU, ठीक है। अगर एक हीलियम एटम का मास है 4 AMU, तो बच्चों 100 AMU में कितने हीलियम के एटम होंगे? तो number of helium atom will be equal to, बोलो मास कितना, 100 डिवाइडेड बाय 4, यानी कि 25 एटम्स यहां पर प्रेजेंट होंगे 100 AMU में। बोलो इजीली सिंपल यूनिटरी मेथड हमें अप्लाई करना है और आंसर हमारे पास आ गया, यानी कि fourth option is the correct option for this question. ठीक है, तो आज के लिए हमें इतना ही पढ़ना था बच्चों। Thank you very much.